हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं how to improve marks in mock test and PYQ for MTS 2024। मेरे मैक्सिमम वीडियो के कमेंट सेक्शन में मैंने एक कमेंट ज़रूर पढ़ा है आप लोगों का कि भैया मेरे मार्क्स इंप्रूव नहीं हो रहे हैं, जो मैं मॉक टेस्ट या पीवाईक्यू लगा रहा हूँ एमटीएस का, एक मार्क्स आ रहे हैं और फिर वहाँ पर आकर वो रुक गए हैं। ठीक है, तो अब मैं उसको कैसे इम्प्रूव करूँ? किसी ने बोला है मेरी इंग्लिश बहुत वीक है, किसी ने बोला है मेरी जीके बहुत वीक है, या बहुत सारे कमेंट ये हैं कि भैया मेरे मार्क मार्क्स इंप्रूव नहीं हो रहे। तो आज वही इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आप अपने मार्क्स को कैसे इंप्रूव कर सकते हैं फॉर एमटीएस 2024। आइदर आप मॉक टेस्ट लगा रहे हो, आइदर आप पीवाईक्यू लगा रहे हो एमटीएस 2023 वाले या 2022 के पुराने वाले जो भी हैं वो लगा रहे हो, तो उनमें आप कैसे मार्क्स इंप्रूव कर सकते हैं वो हम डिस्कस करेंगे। और देखो वीडियो को मैं आगे ये थोड़ी वीडियो लेंदी भी हो सकती है। अगर आप ये सोच के आए हो कि इस वीडियो में मैं आपको कोई मैजिक बता दूंगा, कोई जादू बता दूंगा कि आपके एक रात में ही मार्क्स इंप्रूव हो जाएंगे, तो मेरे भाई वैसा नहीं आएगा। अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो आप वीडियो को यहीं पे पॉज करके इस वीडियो को बंद कर सकते हैं। मैं इसमें आपको प्रैक्टिकल थिंग्स बताऊंगा, लेकिन मैं आपको इस चीज़ का इंश्योर करूंगा कि मेरे भाई आपके जो मार्क्स हैं ना वो थोड़े दिन लगेंगे, लेकिन इम्प्रूव ज़रूर होंगे अगर जो भी मैं आपको बताऊंगा वो अगर आपने फॉलो कर लिया। ये स्ट्रेटजी ऐसा नहीं है कि सिर्फ मेरी है, जैसे और भी जो सिलेक्टेड बंदे हैं जो जिनसे मेरी बातें होती हैं सबका यही कहना होता है, या जो सब चीज़ों को मैं समराइज करके इसमें मैं बोलूँगा, ऐसा नहीं है कि सिर्फ अपनी बातें कि मैंने ऐसे पढ़ा तो तुम भी ऐसे पढ़ो। और थोड़ा बहुत तो चेंजेस आप कर सकते हो कि ऐ-, ऐसा नहीं है कि जैसा मैं बताऊं वैसे आप पढ़ो, लेकिन हाँ मेरे, मेरे बताई हुई बातों से आप सीख सकते हो कि हाँ भैया अगर ये बात सही कह रहे हैं तो मैं इसको फॉलो कर सकता हूँ। ज़रूरी नहीं है आप सब फॉलो करो, बट मैं आपको इंश्योर कर रहा हूँ कि जो चीज़ें इस वीडियो में बताने वाला हूँ ये आपके लिए वर्थ it रहेंगी और डेफिनेटली आपका कुछ दिन में, 1 वीक में, 2 वीक में आप अपना इम्प्रूवमेंट देखने को मिल जाएगा। अभी आपके पेपर में टाइम है, अभी ऐसा नहीं है कि सिर्फ 10 दिन बचे हैं तो 10 दिन में क्या ही हो जाएगा। आपके पेपर में टाइम है, आज, आज से भी अगर आप इम्प्रूवमेंट करना चाहें तो कर सकते हैं। अगर आपके मार्क्स बहुत कम आ रहे हैं ना, फिर भी आप 2 महीने अच्छे से पढ़ लिए, फिर भी आप इम्प्रूव करके सिलेक्शन तक पहुंच सकते हैं। ठीक है, तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं without any further delay. But before starting this video please do subscribe this channel for more videos regarding all these type of videos. ठीक है, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अपनी बिगेस्ट मिस्टेक की जो मैं करता हूँ, मुझे ऐसा लगता है हर एक एस्पिरेंट करता है। 1% बच्चे ऐसे होते हैं जो नहीं करते हैं, या 1% के अलावा फिर वो बच्चे आ जाते हैं जैसे कि पहले मैं ये मिस्टेक करता था, अब नहीं करता हूँ क्योंकि अब रियलाइजेशन हो गया है, अब चीज़ें समझ में आने लगी हैं। लेकिन ये चीज़ समझने में मुझे 1 से लेकर 1.5 साल लग गई है। तो मैं वही बताता हूँ आपको कि वो क्या है बिगेस्ट मिस्टेक, कि हम मॉक टेस्ट लगाते हैं, ठीक है, हम आप मॉक टेस्ट लगा रहे होते हैं और हम सारा काम कर रहे होते हैं। ऐसा नहीं है कि हम मॉक टेस्ट नहीं लगा रहे, पीवाईक्यू नहीं लगा रहे, लेकिन फिर भी हमारे मार्क्स इंप्रूव नहीं हो रहे होते हैं। हम डेली मॉक टेस्ट लगा रहे हैं फिर भी हमारे मार्क्स इंप्रूव नहीं हो रहे हैं। और हम किसी भी टॉपर की बात सुन लें, हमेशा हर टॉपर यही कहता है कि यार अगर आपको मार्क्स इंप्रूव करने हैं तो मॉक लगाओ, पीवाईक्यू लगाओ, लेकिन हमारे मार्क्स तो इंप्रूव नहीं हो रहे।
ऐसे मेरे साथ भी हुआ है और ऐसे मुझे ऐसा लगता है कि हर इंसान के साथ होता है कि मार्क्स इंप्रूव नहीं होते। मैं बताता हूँ क्यों नहीं होते। हम सिर्फ मॉक टेस्ट लगाते हैं, उसका एनालिसिस जो कि करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है वो नहीं करते हैं। अब आप में से कुछ लोग बोलेंगे कि भैया मैं तो एनालिसिस भी करता हूँ फिर भी मेरे मार्क्स इंप्रूव नहीं हो रहे हैं। तो मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप एनालिसिस करते हैं ना तो आपके मार्क्स इंप्रूव क्यों नहीं हो रहे हैं। हम एनालिसिस ज़्यादातर किन क्वेश्चंस का करते हैं आपको पता है? हम उन क्वेश्चंस का करते हैं जो हमने गलत कर दिए हैं या कोई अनअटेम्प्टेड कर दिए हैं। और हमें इतनी जल्दी होती है ना, हमने गलत कर दिया है ना तो हमें तुरंत उसका आंसर देखने की पड़ती है जिस, जिस भी प्लेटफॉर्म पे हम दे रहे हैं। ये नहीं है कि अगर मैंने ये गलत किया है तो मैं दो मिनट बैठ के सोचूं कि अच्छा ये गलत है तो इसका क्या और हो सकता है। कभी सोचो, आप ऐसे सोचते हो क्या कि अगर मैंने सी लगाया है तो इसका क्या हो सकता है? हाँ, शायद आपने जीके में सोच लिया हो कि अरे मैं तो ये लगाना चाह रहा था, ये हो सकता है, शायद वो लगा दिया। लेकिन आप मैथ रीजनिंग, चलो मैथ और रीजनिंग का तो वेटेज ही नहीं है, वो तो आप छोड़ो, मैं इंग्लिश की बात करता हूँ। कभी इंग्लिश में आपने सपोज बी लगाया और आपने फिर आपका वो गलत हो गया, एनालिसिस करते वक्त आपने ऐसा सोचा है कि यार मैंने बी लगाया ये गलत है, इसका क्या हो सकता है? अच्छा, फिर दोबारा से आपने वो सेंटेंस पढ़ा हो, फिर दोबारा से आपने वो लगाया हो, या दोबारा से वो बुक पढ़ी हो, दोबारा से आपने समझा हो, वो क्या आपने किया था? नहीं किया। या अगर आपके पास आपने वो दोबारा भी करा, जैसे ग्रामर का कोई क्वेश्चन था, ग्रामर से रिलेटेड, टेंस से रिलेटेड कोई आपका एरर था, वो आपसे नहीं बना, दोबारा लगाया, दोबारा में भी आपका गलत हो गया, ठीक है, या आपने कैसे भी करा वो आपका गलत हो गया, क्या आपने वो एरर नोट डाउन किया अपनी नोटबुक में फॉर फर्दर रिवीजन कि मैं बाद में रिवीजन करूँगा कि मेरी मिस्टेक ग्रामर रूल में, इस रूल में मिस्टेक हो रही है, या मेरा जो ग्रामर का पोर्शन है वहाँ टेंस में एरर ज़्यादा हो रहे हैं, या एडजेक्टिव में एरर ज़्यादा हो रहे हैं, या मेरे से एक्टिव पैसिव वॉइस नहीं बन रहा है, या डीआईडी नहीं बन रहा, या कोई किसी और के एरर नहीं बन रहे, क्या आपने वो चीज़ें नोट डाउन करी हैं? क्या आपने उन वीक पोर्शंस पर अपना काम किया है? If you said no, then आप कितने भी मॉक लगा लो, आप कभी इम्प्रूव करोगे तो उतना नहीं कर पाओगे जितना अगर आप अपने वीक एरिया पे। हम क्या करते हैं, हम हमेशा वो पढ़ने की कोशिश करते हैं जिसमें हमें मज़ा आ रहा होता है। भाई हमें वो नहीं पढ़ना जिसे हमें मैं, हमको मज़ा आ रहा होता है, हमें वो पढ़ना है जो पेपर में पूछा जा रहा होता है, जो पेपर में पूछा जाएगा, जो पेपर के पी, पी वाई क्यू हम क्यों लगाते हैं, हम एक अपना माइंडसेट तैयार करने के लिए कि हाँ पेपर किस तरह का आता है, किस सब्जेक्ट से किस चीज़ से कितने ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं। वो जब तक आप नहीं करोगे अपने वीक एरियाज पे काम, अगर आप अपने वीक एरियाज से भागते रहे तो आप हमेशा पीछे ही रहोगे। आपका मन है नहीं है, आपको अपने वीक एरियाज पे काम करना होगा। अगर आप एक डेढ़ घंटे का पी वाई क्यू या एक घंटे का पी वाई क्यू लगाते हो तो एक घंटा एनालिसिस किया करो, पूरे जीके के 25 के 25 क्वेश्चन दोबारा देखा करो। कभी-कभी ऐसा होता है कि हम तुक्का मारते हैं, हमारा सही हो जाता है, ठीक है, लेकिन वो देखना पड़ो आप। अगर ऐसा नहीं है कि आपका सही क्वेश्चन हो गया है तो आप नहीं देखोगे, आपने सही भी किया है फिर भी देखो, उसके सॉल्यूशंस पढ़ो, हो सकता है कुछ एक्स्ट्रा सॉल्यूशंस में आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाए, वो अपनी नोट डाउन करो। फिर उनको हर दिन एक घंटा इन नोट्स को दो रिवीजन करने के लिए कि ये रिवीजन दो, ये रिवीजन करते रहो, इन इन चीज़ों का रिवीजन करते रहो। ऐसे ही इंग्लिश ग्रामर में मैं आपको बताता हूँ, बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं जो हम सही कर देते हैं, लेकिन हम जो सोचते हैं वो एरर नहीं होता है। उस पार्ट में, उस पार्ट में एरर होता है लेकिन उस चीज़ में एरर नहीं होता। कभी-कभी हम वोकेबलरी सही हो जाती है हमारी, लेकिन हमें पता नहीं होता, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको काम करनी होंगी। पूरे 25 के 25 क्वेश्चन आप इंग्लिश के देखा करो, एक से लेके वापस तक। कोई गलत हो गया है तो तुरंत आंसर देखने के लिए मत भागा करो इसका आंसर क्या होगा। पहले खुद सोचा करो कि अगर मैंने बी लगाया था तो अब बी गलत है तो और क्या हो सकता है। आप एक घंटे के मॉक टेस्ट को कम से कम 40 से लेकर 45 मिनट रिवाइज करने लग जाओ, 40 से 45 मिनट उसको एनालिसिस करने लग जाओ, उस पर काम करने लग जाओ, उनके जो आपके गलत हुए हैं और जो आपको लगता है नोट डाउन करना है, एक इंग्लिश की पतली सी कॉपी अलग बना लो, एक जीके की पतली सी कॉपी अलग बना लो। आप देखना 15 से 20 दिन में धीरे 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 आपको 7-8 दिन तो कोई इंप्रूवमेंट दिखेगा ही नहीं, हो सकता है कि 10 दिन भी ना दिखे, हो सकता है आपके केस में 15 दिन भी ना दिखे, लेकिन फाइनली आपको अपना इम्प्रूवमेंट देखने को ज़रूर मिलेगा। ये मैं क्या किसी से भी आप ये बात पूछ लेना, वो आपको ये बात इंश्योर कर देगा। उसके बाद अब हम थोड़ा सा सब्जेक्ट वाइज डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले इंग्लिश की डिस्कस कर लेते हैं। पहले मैंने सोचा था कि इंग्लिश के कुछ चीज़ें हैं जो मैं पढ़ाता हूँ, मैं एक वीडियो लेके आता हूँ, मैं वो पढ़ाऊँगा, लेकिन मैंने सोचा कि मुझसे, मैंने ऐसा है पेपर अगर कोई निकाला या कुछ है तो मैं ऐसा महान नहीं हो गया हूँ, मैं उतना ऐसा मुझे नॉलेज है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि मैं उतनी अच्छी समझा पाऊँ। तो मैं एक मैम है रानी मैम इंग्लिश की, मेरे पास नोट्स भी हैं, अगर आपको चाहिए होंगे ना इंग्लिश के नोट्स। पहले मैं आपको पूरी बात बताता हूँ क्या कहना चाह रहा हूँ मैं, कि सबसे पहले तो आप इंग्लिश के कुछ टॉपिक ख़त्म करो, ठीक है। जैसे कि आपको टेंस आना चाहिए बहुत अच्छे से, टेंस से सबसे ज़्यादा एरर आता है। कभी कभी प्रेजेंट इंडेफिनिट सिंपल सिंपल टेंस से एरर आ जाता है, प्रेजेंट इंडेफिनिट से सब्जेक्ट सिंगुलर था, वर्ब में एस नहीं था और हमें हम पकड़ ही नहीं पाते। मेरे साथ भी होता है, कल परसों हुआ था इसलिए मैं उसका एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद नरेशन, नरेशन क्या कहते हैं आपको, नरेशन में डायरेक्ट इनडायरेक्ट अगर आपके सही जा रहे हैं सारे तो ठीक है, वरना डायरेक्ट इनडायरेक्ट पढ़ना, देखो डायरेक्ट इनडायरेक्ट और एक्टिव पैसिव वॉइस, ये दो सब्जेक्ट ऐसे हैं जो बच्चे थोड़ा कम भी पढ़ते हैं तो हो जाते हैं, लेकिन इनके जो इंटेरोगेटिव वाले सब्जेक्ट होते हैं जिनमें और जो इम्पेरेटिव वगैरह वाले होते हैं वो थोड़ा बनाना मुश्किल होता है, तो उन उन पार्ट्स को अगर अभी तक आपने नहीं पढ़ा है तो उन्हें पढ़ लो। और ग्रामर में आप वर्ब पढ़ लो, एडजेक्टिव पढ़ लो, पढ़ लो, ये तीन चार चीज़ें हैं। और आप अपना टेंस पढ़ लो। ये आ, आप यूट्यूब पर अगर मुझसे टीचर की रिकमेंडेशन लेंगे तो एक आप ये कोई डालो नाउन या वर्ब और बाई रानी मैम, ठीक है, बहुत अच्छी लीजेंड टीचर है, बहुत अच्छी टीचर हैं, आप इनसे पढ़ सकते हो और मे बी इनके यूट्यूब पे आपको मिल भी जाएंगे, ठीक है। ये तो पढ़ना ही पढ़ना है। साथ में एक इनकी सिक्सटी की सिक्सटी रूल्स की ग्राम इंग्लिश रूल्स की वीडियो है अप्रॉक्स दस घंटे की यूट्यूब पे, मैंने भी देखी है, मेरे पास इसके नोट्स हैं। आप ये क्लास मैंडेटरी है, देख लो, तीन में देख कर दो। अपने नोट्स बनाना चाहो अपने नोट्स बना लो, अगर आपको अपने नोट्स नहीं बनाने आप मुझसे बोल देना, मैं अब जो मैंने खुद ने नोट्स बनाए थे ड्यूरिंग माय प्रिपरेशन, ठीक है, अब भी मैं प्रिपरेशन कर रहा हूँ, ऐसा नहीं है, ठीक है, अब भी पढ़ता हूँ। सिक्सटी रूल मुझे आज भी मतलब अब रिवाइज करते रहते हैं हम, लेकिन अगर आपको चाहिए वो सिक्सटी रूल तो आप मेरे को बता देना, मैं उन सिक्सटी रूल की पीडीएफ बना के अपने Telegram चैनल पर दे दूंगा, ठीक है। Telegram अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो आप नीचे लिंक से जाके ज्वाइन कर लो, मैं इंपॉर्टेंट अपडेट और ये कंटेंट डालता रहता हूँ उस पर। और साथ ही में अगर आपने आ, आपको या तो लिंक मिल जाएगी नीचे डिस्क्रिप्शन में, या आप Telegram पे जाके आ, सर्च करोगे DK फिर अग्रवाल और उसके बाद आपको जीरो लगा देना, DK Agrawal, फिर उसके बाद आपको जीरो लगा देना, आपको चैनल मिल जाएगा। उसके बाद मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि आपको ये तो करना ही करना है सिक्सटी इंग्लिश ग्रामर रूल। और देखो देखने से कुछ नहीं होता, डेली रिवाइज करना, हर दिन दस रूल पढ़ना है। ऐसा अपना टाइम टेबल बनाओ कि हर दस, हर दिन दस रूल, जैसे छः दिन में रूल खत्म हो जाएंगे फिर दस रूल दोबारा से, फिर दस रूल, ठीक है, इस तरह से। और दस रूल पढ़ने में आपको पंद्रह मिनट लगेंगे, ठीक है, उससे ज़्यादा नहीं लगेंगी। नोट्स की पीडीएफ मैंने दे ही दी है, जैसे कि मैं बता रहा था, मैं पहले कुछ सोचा था कि कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें ग्रामर में बता देता हूँ, लेकिन मैं उन जो अच्छे अच्छे टीचर हैं यार उन जैसा तो नहीं समझा सकता ना आपको, वो बहुत अच्छे से आपको समझा पाएंगे, ठीक है। तो आप उनकी क्लास देखना, और यूट्यूब पे मैंने बता दिया कैसे देखना है। और उसके बाद आपको इंग्लिश सेक्शनल टेस्ट की प्रैक्टिस डेली करनी है। आपको डेली इंग्लिश सेक्शनल टेस्ट दो लगाने हैं, चाहे वो आप सीजीएल के लगाओ, चाहे आप सीएचएसएल के लगाओ, चाहे एमटीएस के लगाओ पिछली साल के, या उससे पिछली साल के, या उससे पिछली साल के, दो हज़ार अठारह के, दो हज़ार उन्नीस के, दो हज़ार बीस के, किसी के, जिसके आपको मिलते हैं दो, दो इंग्लिश के सेक्शनल टेस्ट, मतलब पचास क्वेश्चन आपको लगाने ही लगाने हैं। इन सबको करने के बाद और साथ ही में उनका जो एनालिसिस है वो बहुत अच्छे से करना है। अपने वीक एरियाज आपको देखना है कि ये टेंस में अगर मैं इस एरर में कर रहा हूँ तो क्या गलती कर रहा हूँ, कैसे कर रहा हूँ। और मोस्ट इम्पोर्टेंट कि आपको वोकेबलरी याद करनी है। आपको डेढ़ घंटे से लेकर दो घंटा वोकेबलरी डेली याद करना है, ऐसा हो ही नहीं सकता। आप ये समझो कि पच्चीस में से बारह क्वेश्चन डायरेक्ट वोकेबलरी से पूछे जाते हैं, तो आप इसे तो इग्नोर कर ही नहीं सकते। अगर आप दिन में दो घंटे भी वोकेबलरी को दे रहे हो ना तो वो इनफ नहीं है। आप कभी-कभी हमें ऐसा लगता है कि यार हम दो घंटे दे रहे हैं, ज़्यादा दे रहे हैं, लेकिन आप दो घंटे वर्थ it हैं वोकेबलरी को देने। आप डेली सुबह उठ के, जो आप सुबह उठ के या मतलब जो आप सबसे पहले काम करते हो, जैसे आप हो सकता है कि आप तीन चार बजे उठ के पढ़ते हो, हो सकता है आप सात आठ बजे पढ़ते हो, हो सकता है आप बारह बजे उठ के पढ़ते हो, लेकिन जब उठ के सबसे पहले आपका सेशन होना चाहिए ना, वो वोकेबलरी का होना चाहिए फ्रेश माइंड से। और आपको वोकेबलरी इतनी याद करनी है कि आपको वोकेबलरी मतलब कम से कम तीन चार हज़ार वर्ड तो आपको याद करने ही हैं। और मैंने लगभग डेढ़ हज़ार वोकेबलरी मोस्ट इंपोर्टेंट अपने Telegram पे दे दी है, वो वोकेबलरी याद कर लो, मैं और भी आपको कंटेंट प्रोवाइड करा दूंगा, लेकिन आपको उनको रट लो। मोस्ट इंपॉर्टेंट वोकेबलरी दी थी मैंने Telegram चैनल पे, देख लो एक बार जाकर, आप खुद देखोगे कि हाँ यार ये वोकेबलरी तो पूछी जाती है, ठीक है। ये इंग्लिश का हो गया। उसके बाद हम बात कर लेते हैं जीके का। देखो मैंने पहले भी बताया था, मैं आप फिर बता रहा हूँ। जैसे कि देखो सबसे पहले तो मैं ऐसा नहीं हूँ कि मुझे जो टीचर, जिस टीचर से मैं पढ़ा हूँ, मुझे उन टीचर की, उन टीचर्स को मैं कोई जानता नहीं हूँ, और उन टीचर्स की उन कंटेंट को आगे लोगों तक बताने में मुझे ऐसा नहीं लगता कि यार मैं किसी की, किसी की वो क्यों करूँ, क्योंकि यार ये टीचर ऐसे हैं जिन्होंने बहुत अच्छा पढ़ा रखा है यूट्यूब पर। जिन जिन लोगों को ये जान, जो जो लोग इन्हें जान गए हैं वो इनको मानते हैं कि हाँ, जैसे मैंने इंग्लिश में रानी मैम, ऐसे ही मैं आपको बताता हूँ एसएससी परमार एक यूट्यूब चैनल है, आप देखोगे यूट्यूब पर, और उन्होंने पीवाईक्यू कराए हैं, सीरीज है पीवाईक्यू सीरीज, पहले भी कराए थे, लास्ट दो तीन साल से करा रहे हैं मे बी। इस, इस साल उन्होंने 2024 के लिए पार्ट थ्री कराया है। अप्रॉक्स 50 लेक्चर हो चुके हैं उनके, ठीक है, 50 लेक्चर हो गए हैं। आपको ये 50 लेक्चर आप कर लिए ना, हो सकता है कि मैं जैसे आपको पहले रिकमेंड किया था तो आप कर रहे हो, अगर आपने जीके में ये 50 लेक्चर कर लिए ना, आप ये मान लो आप जीके में बहुत सहनसा हो जाओगे, सीरियसली बता रहा हूँ। इनके नोट्स की पीडीएफ भी है मेरे पास, मैंने इनके बैच की ख़रीदी थी, ठीक है, आप चाहो तो मैं दे सकता हूँ Telegram चैनल पर, आप मुझे कमेंट कर देना। वैसे मुझे ऐसा लगता है ये थोड़ा इलीगल हो जाएगा उन सर के लिए, क्योंकि वो सर की पेड नोट्स की पीडीएफ है और मैं इसे ग्रुप पर डालूंगा तो मे बी ये सही नहीं है, तो चलो देखते हैं, वो आगे देखेंगे। लेकिन आपको सबसे पहले परमार सर का पीवाईक्यू सीरीज पार्ट थ्री देख लो, अप्रॉक्स पचास लेक्चर हैं, कम से कम तीस चालीस लेक्चर तो देख लो, आपका जीके में इम्प्रूवमेंट देखना बहुत अच्छे से हो जाएगा। आप ऐसे एक घंटे का लेक्चर, एक घंटे रिवीजन ऐसे दे सकते हो। साथ में जो जीके के नोट्स को रिवाइज करते रहो, जो आपके पुराने नोट्स हिस्ट्री के, ज्योग्राफी के, पॉलिटी के। पॉलिटी देखो बहुत छोटी सी पॉलिटी है और पॉलिटी से सवाल भी बन जाते हैं, और पॉलिटी से देखो हिस्ट्री से सवाल आते हैं, हो सकता है हम ना कर पाएँ, बट हमने थोड़ी सी पॉलिटी अच्छे से पढ़ी है तो हम कर सकते हैं। तो पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इनके जो नोट्स हैं वो आप रिवाइज करते रहो, ठीक है। जो आपके खुद के नोट्स हैं वो करते रहो। एसएससी परमार सर के एक लेक्चर पर डे देखते रहो, ठीक है। इनके नोट्स की पीडीएफ ले लो, ठीक है। सर पेड है, पता नहीं अभी मुझे अप्रॉक्स याद नहीं है कितने रुपए की होगी, ठीक है। आप पीडीएफ खरीद सकते हो तो ख़रीद लेना, बट अगर नहीं खरीद सकते तो आप आ, ऐसा करना, मुझे Telegram पे जाके ग्रुप में नहीं डालूंगा मैं, आप Telegram में जाके जो आ, मैं एडमिन दिखूँगा, आप मेरे को Telegram पे पर्सनल मैसेज करना, तो मैं वहाँ आपको प्रोवाइड करा दूँगा इफ़ यू नीड, और आप अगर अफोर्ड नहीं कर सकते, ठीक है।
उसके बाद अगर आप करंट, उसके बाद आप करंट अफेयर पढ़ते रहो, ठीक है। करंट अफेयर, अब बहुत सारे लोगों का सवाल ये आता है कि भैया करंट अफेयर कहाँ से पढ़ें, तो Telegram पे मैं डालता रहता हूँ करंट अफेयर। मैंने मार, मैंने शुभम जैन सर की करंट अफेयर की पीडीएफ डाली थी, वो एक डेढ़ साल की है, मतलब वो अप्रैल तक शायद अपडेटेड नहीं, मार्च तक अपडेटेड है। वहाँ से आप करंट अफेयर कर सकते हो, या स्पीडी एक बुक आती है वहाँ से आप करंट अफेयर कर सकते हो। तो बेसिकली जीके में आपको क्या करना है, अगर आपको अपने मार्क्स इंप्रूव करने हैं वो बता देता हूँ। सबसे पहले एक बार समराइज कर लेते हैं। एसएससी परमार सर का P Y Q three part series अगर अभी तक आपने शुरू कर दी है तो बहुत अच्छी बात है। अगर आप कर रहे हो तो उन नोट्स को देखो, क्लास देखने से कुछ नहीं होता, वो नोट्स को ऐसे रिवाइज करना है आपको कि कोई रात में भी आके आपको जगा के बोले कि हाँ भाई ये बताओ बैटल ऑफ तालीकोटा कब हुआ था, क्यों हुआ था, इसके कॉजेज़ क्या थे, इम्पैक्ट क्या पड़ा था। आपको ईयर पता होना चाहिए, कॉजेज़ मतलब कॉजेज़ चलो नहीं पता, उसका इम्पैक्ट पता होना चाहिए कि क्या हुआ था, या कोई भी आपको पूछ लेना तो आपको जीके उतनी अच्छी याद हो जानी चाहिए, ठीक है। और कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं, सेंसस है, फाइव ईयर प्लान है, या बहुत सारे टॉपिक हैं जो कि इंपॉर्टेंट है, उन्हें अलग से पढ़ लो। जो आपके खुद के नोट्स हैं उनको रिवाइज करते रहो, इंस्टेड ऑफ वॉचिंग वीडियोज कि आप जीके की वीडियो देख रहे हो, ये वीडियो देख रहे हो, एक लेक्चर देख लिया ख़त्म करो और फिर अपना पूरा टाइम। और देखो आपको दो ही सब्जेक्ट तो पढ़ने हैं, इंग्लिश पढ़नी है, जीके पढ़नी है, मैथ और रीजनिंग तो इतनी तो आती होगी कि पासिंग मार्क्स ले आओ, ठीक है। उसके बाद आपको <coughs> करंट अफेयर अभी से स्टार्ट कर देनी है, क्योंकि करंट अफेयर एक साथ पढ़ोगे तो आप नहीं कर पाओगे। एक तो आपको मंथली करंट अफेयर पढ़ लेना, और कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं जैसे कि अपॉइंटमेंट हो गया, ठीक है, स्पोर्ट्स हो गया। एक जीके की एनालिसिस वीडियो बनाई थी ना, उसमें इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस किए हैं, अभी तक नहीं देखी है तो वो देख लेना। अपॉइंटमेंट हो गया करंट अफेयर में आपका, और स्पोर्ट्स से हो गया, रैंक हो गई, रैंकिंग हो गई, इंडेक्सेस हो गए, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, ये अच्छे से याद कर लेना। और ये आपका जीके का, और जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ कि आपका जो टारगेट होना चाहिए, सबसे पहले आप अगर जब भी पढ़ना शुरू करो बुकैब करो, फिर उसके बाद जीके का रिवीजन करो, फिर मॉक टेस्ट लगाओ, फिर एक लेक्चर देख लो, थोड़े बोर हो जाते हैं, फिर सेक्शनल टेस्ट लगा लो, फिर जीके पढ़ लो, फिर इंग्लिश के ग्रामर रूल पढ़ लो, कुछ इस तरह से अपना शेड्यूल बनाया करो। और सुबह सुबह उठ के सबसे पहले अपना शेड्यूल बनाया करो कि क्या क्या कब कब कर, मतलब क्या क्या करना है आज, और फिर उन पर जब आप टिक करोगे तो बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। आ, मैं सोच रहा था कि कुछ आ, वीडियो लेके आता हूँ इंपॉर्टेंट टॉपिक पर जो जीके के हैं एमटीएस के लिए। और एक मैं वीडियो सोच रहा था कि मॉक टेस्ट को, इंग्लिश के मॉक टेस्ट को कैसे एनालिसिस करते हैं वो लेके आऊँ कि एक पूरा इंग्लिश का मॉक टेस्ट जैसे टेक्स्ट बुक वगैरह पर लगा के, और वो सारे लेके आऊँ कि कैसे अगर आपको वोकेबलरी नहीं आती है तो कैसे हम जाते हैं कि हमें कैसे वोकेबलरी का आंसर लगाना होता है। कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें जो वोकेबलरी नहीं पढ़ी होती है वो नहीं पता होती है, लेकिन हम उसका लगाते हैं फिर भी सही हो जाते हैं। उस वो कैसे, उसका क्या लॉजिक होता है, मैं सोच रहा था उस पर वीडियो लेके आऊँ, और जीके के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक पर वीडियो लेके आऊँ, लेकिन आप बता देना आपको चाहिए कि नहीं।
नहीं, आपके ऊपर डिपेंड करता है। बस यही चीज़ें हैं कि आप सबसे पहले जो चीज़ें मॉक टेस्ट लगा रहे हो, जो चीज़ें कर रहे हो, उनका एनालिसिस बहुत अच्छे से करो और जो आपके पास नोट्स हैं उनका रिवीजन करते रहो। रिवीजन मस्ट है और एनालिसिस करना बहुत ज़रूरी है। वोकेबलरी इंग्लिश में याद करना बहुत ज़रूरी है। सौ वोकेबलरी डेली याद करो, दो घंटे ढाई घंटे जितने में हो। भाई अगर आपको आपको पेपर निकालना है ना, तो मैं आपको बताता हूँ कि आपको अब डेली दस घंटे देना होगा अगर आपका मॉक टेस्ट में इम्प्रूव नहीं हो रहा। अब ऐसे नहीं है कि पाँच छः घंटे पढ़ के काम चल जाएगा, दस घंटे, और दस घंटे का आउटपुट जब आएगा जब बारह तेरह घंटे बैठ के आप पढ़ रहे होंगे। देखो जो बोलते हैं ना कि आठ घंटे पढ़ के पेपर निकल जाता है, मैं भी एग्री करता हूँ, लेकिन वो फिर कंसिस्टेंट होकर तीन चार दो छः सात महीने लगते हैं उसमें। सात आठ महीने से आप पढ़ लो, ठीक है, सात आठ महीने से आठ घंटे डेली पढ़ लो, आप बिल्कुल निकाल दोगे, सात घंटे में निकाल दो। लेकिन अब अगर अब मार्क्स आपका इंप्रूव नहीं हो रहा है और आप उतना नहीं पढ़े उतने दिन से, तो अब आपको दस बारह घंटे डेली पढ़ना पड़ेगा। I hope ये बात से आप कनेक्ट कर पा रहे होंगे, आप समझ पा रहे होंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। अब वीडियो को ज़्यादा लेंदी ना करके यहीं पे ख़त्म करते हैं। चलिए वीडियो को वीडियो को ख़त्म कर देते हैं। आपसे मुलाकात होगी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना।